हेलो फ्रेंड्स मैं प्रदीर स्वाज़त करता हूँ हमारे और आपकी यूट्यूब चैनल ऑनलान समिट में दोतों यहाँ पर प्येम किसान का यहाँ पर निव अपडेट यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट निकल करा लगी है अगर आप परधान मंत्री किसान सम्मान निधी उजना से अगर आप पैसा 2,000 रुपय चार महिने पर लेते हैं यानि कि साल में 6,000 रुपय लेते हैं तो दोस्तों आपको यह वीडियो बहुत देखना जरूरी है यहाँ पर EKYC का भी डेट बढ़ गया है कब से कब तक EKYC करना है और KYC का दोस्तों यहाँ पर कैसे status चेक करना है सारी जनकारी यहाँ पर बताने वाला हो तो दोस्तों यहाँ पर पहले बता दूँ कि यहाँ पर बहुत बड़ा अपडेट निकल करें अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका पैसा बंद कर दिये जाएगा सारी जनकारी के साथ यह वीडियो आपको पूरी तरीका से दिखाने वाला हो तो कैसे सबसे पहले आपको यहाँ पर बता दूँ कि पहला मेरा यहाँ पर बीग अपडेट क्या है कि पीम किसान का जो एक किवाई सी करना है वो कहां से करना है और कब तक लाश डेट है सारी जनकारी के साथ और केवाई यह status कैसे चिप करना है सबसे पहले वो बता देता हूँ तो सबसे पहले यहाँ पर Google ब्राजिल को open कर लेते हैं और मैं स्क्रीन पर आ जाते हैं यहाँ पर type करेंगे online-summit.com जो पहला वाला website है गया इस पर हमको click कर देना है देखे दो तो मैंने यहाँ पर click कर दिया है online-summit.com के official website पर मैं चला गया हूँ आपको दिखा देते हैं देखे दो तो इस official website पर हरीक तरह की new new update सबसे पहले मिलती है दो तो यहाँ पर एक search bar का option है यहाँ पर आपको click करनी है और यहाँ पर लिखना है KYC KYC लिकर यहाँ पर search पर click कर देंगे जैसे ही search पर click करेंगे यहाँ पर आ रहा है PM किसान KYC new update यहाँ से होगा online apply 2022 इस पर हम click कर देते हैं जैसे ही click करेंगे यहाँ पर आ जाते हैं नीचे में आ जाता हूँ यहाँ पर देखे पुश्ट important links PM किसान KYC क्लिक हेर पर हम click कर देंगे जो official website है प्रदानमंत्री किसान समान इजी योजना जिस पर KYC हो रहा है यहाँ पर आप दे सकते हैं दोस्तों कि waste eKYC is available on PA किसान पटोड़ यानि कि eKYC अभी available है दोस्तों यहाँ पर PM किसान EC site पर available है दोस्तों देट बढ़ा दिया गया extended till 31 अगस्त 2022 यहलों कि कितने 31 अगस्त तक आप क्या कर सकते हैं दोस्तों deadline of eKYC for all the PM किसान जो भी beneficiary हैं जो परदानमंत्री किसान समान निजी जना से पैसा लेते हैं उनका 31 अगस्त तक वो अपना eKYC कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद आपको chance नहीं दिये जाएगा आपका पैसा बंद हो जाएगा अगर आप eKYC नहीं करते हैं दोस्तों यहाँ पर नीचे है eKYC का एक option यहीं से eKYC होता है इसके click कर देंगे जिनका eKYC करना है अधान नमबर डाल कर जो भी अधार में mobile नमबर रेजिस्टर है उस पर OTP जाएगा उस OTP को fill up करते हैं तो आपका पूरी तरीका से यहाँ पर बाद आ जाएगा कि जो भी है eKYC successful लेकिन दोस्तों एस्टेटस कैसे चिक करना है तो यहाँ पर जो भी आपका अधान नमबर है जैसे करें यहाँ पर अधान नमबर को डाल लेता हूँ अधकी यहाँ पर search पर click कर देंगी यह दो तो status ही बता रहा हूँ देखें दो तो अगर मालेजिए आप KYC करने जा रहे हैं अगर आप नहीं confirm नहीं है कि मेरा KYC हुआ आए कि नहीं है तो यहीं से आप KYC कर सकते हैं अगर जिनका KYC already हो गया है तो यहाँ पर बोला देगा है पर KYC is already done यानि कि KYC आपका already हो चुकी है तो यहाँ पर कहीं confusion नहीं है कि मेरा मैं confirm हो गया कि मेरा जो KYC हो पहले से हो चुका है तो मैं यहाँ पर दो चीज बता दिया कि PM किसान का KYC का जो नीव अपडेट था वो 31 सगर 22 तक आप KYC कर सकते हैं आप बलाने की जरूरत नहीं है साथ मैं status भी चेक करके दिखा दिया कि कैसे आप status चेक करेंगे यहाँ पर यहाँ पर KYC यहाँ पर करके दिख लेंगे अब दिखें दोस्तों आपको यहाँ पर बता दू कि जो भी प्रणार मंत्री किसान सम्मन निधी योजना से पैसा लोते हैं जो भी किसानों को पैसा सरकार देती है तो यहाँ पर KYC करना बहुत ही ज़रूरी है कि अगर आप KYC नहीं करते हैं तो आपका जो पैसा है वह पूरी तरीका से स्टप कर दिया गया यानि कि सरकार जो है पूरी तरीका से आपको मृत भोसित कर देगी कि आप मरे हूँ ब्यक्ति है आपका पैसा नहीं आगए यानि कि एक साव तक आपका जो भी पैसा आना था वो सारा का सारा खतम हो जागा इसलिए दो तो आप लोग यहां पर OTP-based आकर KYC आप कर ले बहुत बड़ा एक डेट यही था कि मैं यह बताने वला कि 31 अगस्त तक आप क्या करेंगे KYC कर सकते हैं यहां पर डेट extended कर दिया गया है उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगता है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें आपने सारे फ्रेंड के साथ सेयर करें तो चलिए तो मिलते हैं अगर वीडियो के ओर